कुवैत में भीषण आग लगने से हादसा हुआ है। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, भीषण आग में 40 की मौत की खबर है। 50 से ज्यादा लोग गंभीर रूप से घायल हैं। भीषण आग में 40 की मौत की खबर है। यह बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं। कुवैत से इस वक्त सबसे अहम और बड़ी खबर, भीषण आग में 40 की मौत की खबर है। 50 से ज्यादा लोग वहां पर गंभीर रूप से घायल हैं। कुवैत से यह बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं। भीषण आग में 40 की मौत की खबर इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। 50 से ज्यादा लोग गंभीर रूप से घायल हैं। और ये तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं कुवैत से। ये तस्वीरें कुवैत में भीषण आग लगने से हादसा हुआ है। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं। कुवैत में छह मंजिला यह इमारत है, इसमें आग लगी है। आग में 40 भारतीयों की मौत यहां पर हुई है। छह मंजिला इमारत में आग लगी है। भीषण आग लगने से हादसा हुआ है। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। अफरा तफरी वहां पर मची हुई है। कुवैत में भीषण आग लगने से हादसा हुआ है। बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं। आग में 40 भारतीयों की वहां पर मौत हुई। और इस वक्त बातचीत करने के लिए प्रत्यक्षदर्शी है मोहम्मद अली सिद्दीकी, खुद कुवैत में मौजूद है, वो हमारे साथ जुड़ रहे हैं बातचीत करने के लिए। मोहम्मद अली, बताइए वहां पर क्या स्थिति है, किस वजह से आग लगी है और कितनी कैजुअलिटीज अब तक हो चुकी हैं?
जी अनुपम भाई, ये एक दुखद खबर है। आज सुबह अर्ली मॉर्निंग करीब चार से पाँच के बीच में अचानक बिल्डिंग में आग लगी है। बिल्डिंग में आग जो लगी है वो नीचे फ्लोर से लगी हुई है। एक्चुअली ये ऐसा टाइम था जहाँ पे सब लोग सो रहे थे। ये अर्ली मॉर्निंग का टाइम जो होता है, ये ज्यादातर लोग जो है वो सो रहे थे। उसी टाइम अचानक आग लगी है। ये कुवैत में एक मंगफ एरिया है, मंगफ एरिया जहाँ पे ज्यादातर जो है वो अजनबी लोग रहते हैं, जो फॉरेनर से आए हुए हैं, वर्कर्स हैं, काम करने वाले लोग हैं। आग लग आग लगते ही आग इतनी तेजी से फैली है कि आ, किसी का उठना बचना जो है वो मुश्किल नहीं था। बड़ी तेजी से आग फैली है।
कितनी कैजुअलिटीज अब तक हुई हैं, कितनी, कितना डेथ टोल है और वहां पर एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा क्या कदम उठाए गए हैं?
उसके बाद में अचानक अब अब तक अब तक जी, अब तक जो जो खबरें आ रही हैं और जो हॉस्पिटल से जो न्यूज निकल के आ रही हैं, लगभग 50 से ज्यादा लोगों की डेथ हुई है और लगभग साठ से सत्तर लोग अभी भी घायल हैं। और
क्या ये सारे लोग वहां पर जो लोग मौजूद थे वो भारतीय हैं या कुवैत के ही निवासी हैं? इनके बारे में कोई जानकारियां मिल पा रही हैं मोहम्मद अली?
जी, ऐसा सुनने में आ रहा है कि जो रिहायशी बिल्डिंग थी इसमें ज्यादातर लोग 80 परसेंट जो है ना वो इंडियन लोग रहते थे।
बाकी दूसरे कंट्री बांग्लादेश, पाकिस्तान और दूसरे कंट्रीज के भी थे, बट ज्यादातर लोग जो है वो इंडियन नेशनलिटी थे।
क्या क्या आप ने जिस तरीके से वहां पर जो बिल्डिंग जल रही थी वो दृश्य आपने देखा, प्रत्यक्षदर्शी हैं आप, कुछ लोगों से वहां पर बात हुई होगी, क्या जानकारियां उन्होंने दी आपको, क्या बताया, क्या हुआ था वहां पर?
अनुपम, मैं मैं आपको बताना चाहता हूँ, बड़ा ट्रेजिक मोमेंट था। लोग जो है वो एक्चुअली वो जो नियरेस्ट हॉस्पिटल से उनको कैजुअलिटीज उनको मूवमेंट करा रहे थे, किस कोई एक हॉस्पिटल में नहीं ले जा रहे थे, को फिफ्टीन पीपल्स को दूसरी जगह पे, थर्टी को दूसरी जगह पे, इस तरह से उनको जो है ना वो ले लेके भाग रहे थे। काफी अफरा तफरी का माहौल था।
आप भी क्योंकि भारतीय हैं और जाहिर तौर पर कुवैत में रहकर काम करते हैं, तो ऐसे में जो और जो भारतीय लोग मूल के लोग वहां पर रहते हैं उनके लिए कोई मैसेज दिया गया है, कोई जानकारियां दी गई हैं?
जी अनुपम, बताना चाहूंगा, हमारे जो दूतावास के एम्बेसडर हैं डॉक्टर आदर्श सोयका जी, उन्होंने तत्काल नंबर भी जारी किए हैं और अपनी पूरी टीम को लगा दिया है। इसके अलावा हमारे विदेश मंत्री jaishankar ने भी ट्वीट किया है कि पूरी तरीके से मदद की जाएगी। जो भी कैजुअलिटीज हुई हैं इंडियन नेशनल की या जो भी अभी एडमिट हैं उनको पूरी हेल्प मिलेगी। और हमारे जो एम्बेसडर साहब हैं वो तो पूरी तरीके से लगे हुए हैं, अपनी टीम के साथ में मौके पे मौजूद हैं। तो बस संभव यही है।
फिलहाल क्या रेस्क्यू ऑपरेशन वहां पर पूरा हो गया है या अभी भी बिल्डिंग के अंदर लोग फंसे हुए हैं?
नहीं नहीं, रेस्क्यू ऑपरेशन ऑलमोस्ट पूरा हो गया है कि सब जो है वो पूरी तरीके से जो है वो हॉस्पिटलाइज कर दिए गए हैं।
बताया जाता है कि इतनी बड़े जब बिल्डिंग्स होती हैं तो फायर इक्विपमेंट्स तमाम चीजें वहां पर मौजूद रहती हैं।
अब तक
ऐसे में कुवैत में क्या वजह रही कि इतनी बड़ी इमारत में आग लगती है और रेस्क्यू ऑपरेशन भी बहुत देरी से चल पाया, इवैक्यूएशन भी बहुत देरी से हुआ और लोग वहां पर फंसे रहे, इसके कारण इतनी मौतें हो गई?
अनुपम, ये टाइम ही ऐसा था, जो टाइम था सुबह सुबह का, वो काफी जो है वो शांति शांति थी उस टाइम पे, सब लोग अपने अपना सो रहे थे। किसी को पता चला तब जब आग पूरी तरीके से भड़क चुकी थी बिल्डिंग में, निकलने का कोई ये चांस नहीं था। कुछ लोग जंप कर रहे थे ऊपर से ही, तो इस तरह से जब अफरा तफरी हुई है तब उसमें ज्यादा कैजुअलिटीज हो गई हैं। बाकी स्मोक ये पूरी तरीके से टॉप फ्लोर तक जो है वो इंटरनली जो है वो पास हो चुका था।
फिलहाल फिलहाल कुवैत गवर्नमेंट की तरफ से क्या स्टेप्स उठाए गए हैं और जो भारतीय वहां पर थे उनके परिवार के लोगों तक संपर्क करने के लिए क्या कदम उठाए जा रहे हैं, कुछ जानकारियां मिल पाई हैं अली आपको?
जी, पूरी हेल्प डेस्क नंबर पूरे जारी कर दिए गए हैं। अभी आपको मैं भेज देता हूं, आप स्क्रीन पे चला दीजिएगा। बाकी कुवैत गवर्नमेंट की तर, तरफ से पूरी तरीके का ट्रीटमेंट जितना भी मैक्सिमम हो सकता है उन्होंने सब ऑर्डर कर दिए हैं कि बेस्ट से बेस्ट ट्रीटमेंट किया जाए। और यहाँ की कुवैत की गवर्नमेंट पूरी तरीके से लगी हुई है इस केस में, उनकी पूरी टीम जो है वो मौजूद है मौके पे।
जो लोग आप बता रहे हैं कि भारतीय मूल के लोग वहां पर रहते थे, उस बिल्डिंग में रहते थे, ये लोग क्या नौकरी पेशा लोग थे या किस तरीके का काम करते थे, कुछ इस तरह की जानकारियां मिल पाई हैं?
जी बिल, जी बिल्कुल बिल्कुल अनुपम जी, ये ज़्यादातर नौकरी करने वाले लोग ही थे। वो इंडस्ट्रियल एरिया है, इंडस्ट्रियल एरिया के जो भी वर्कर्स थे वो उनकी सुबह की ड्यूटी होती थी एक्चुअली आठ बजे के आसपास। ये जो हादसा हुआ है वो चार बजे सुबह से पाँच बजे के बीच में हुआ है।
आ, कुछ लोगों से आपकी बात हो पाई है, परिवार के लोगों से कुछ बातचीत हो पाई है जो वहां पर मौके पर थे?
न- अ, नहीं अनुपम जी, मेरी बात नहीं हो पाई है और वहाँ अफरा तफरी का माहौल था।
बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। मोहम्मद अली सिद्दीकी हमारे साथ जुड़े हुए थे जो इस बड़ी खबर पर हमें अपडेट दे रहे थे। प्रत्यक्षदर्शी हैं जो बता रहे थे किस तरीके से तमाम चीजें यहां पर हुई हैं। बहरहाल ये तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। कुवैत में छह मंजिला इमारत में भीषण आग लगी है। विदेश मंत्री s jaishankar ने भी दुख जताया है। छह मंजिला ये इमारत जहां पर भीषण आग लगी, कुवैत सरकार के संपर्क में है। मोहम्मद अली एक बार फिर हमारे साथ बने हुए हैं, उनके पास सीधे रुख करेंगे। मोहम्मद अली, जिस तरीके से आप तमाम चीजों को बता रहे हैं, एक बार फिर हम आपके पास आ रहे हैं, ये जरा बताइए कि जब यह घटना हुई उस वक्त अमूमन वहां की लाइफ किस तरीके की रहती है? क्या सभी लोग सोए हुए रहते हैं? अर्ली मॉर्निंग का ये वाकया है जब वहां पर आग लगी थी।
अ, जी अनुपम, मैं आपको बताना चाहूंगा कि यहाँ यहाँ का जो ड्यूटी आवर्स है वो नॉर्मली सुबह आठ बजे से स्टार्ट होता है शाम चार बजे तक। तो संभवतः सुबह चार बजे से पाँच बजे के बीच में ये हादसा हुआ। लोग सो रहे थे, अचानक जब आग तेजी से भड़की है सारी बिल्डिंग्स में, तभी अफरा तफरी मची है। और अफरा तफरी मचने के बाद में अ, फिर जो है लोग जो है वो ऊपर से जंप करना स्टार्ट किए, क्योंकि नीचे आग जो है वो ग्राउंड फ्लोर से लगी थी। तो उसका मेन रीजन था कि कैजुअलिटीज ज्यादा हो गई हैं। और
फिलहाल जो घायल हैं उनकी हालत भी कई लोगों की गंभीर बताई जा रही है।
जी ये ये तो ये ये अनुपम जी अभी आपको एग्जैक्टली नहीं बता सकते हैं, बट अभी भी सिक्सटी से सेवेंटी घायल जो है वो डिफरेंट डिफरेंट हॉस्पिटल में जो है उनको मूव किया गया है।
बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली सिद्दीकी आपका कुवैत से सीधे हमारे साथ जुड़ने के लिए और बातचीत करने के लिए।
और जो।
ये प्रत्यक्षदर्शी हैं मौके से जो तमाम अपडेट समय दे रहे हैं।